Hello everyone, apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। आज हम class tenth के मैथ्स का एक चैप्टर जो निर्देशांक ज्यामिति है उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। ओके, निर्देशांक ज्यामिति। निर्देशांक ज्यामिति मीन्स होता है कि किसी भी समतल पर किसी भी बिंदु की स्थिति को निर्धारित करना। जैसे कि बिंदु एक दो संख्याओं का एक जोड़ा होता है, जैसे कि फोर कॉमा फाइव, ये दो संख्याओं का एक जोड़ा है जिसे हम बिंदु कहते हैं और इन दोनों संख्याओं को हम निर्देशांक कहते हैं। इन निर्देशांक को हम x और y के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। जैसे कि ये जो फोर है वो x है और जो फाइव है यहाँ पे y है। X अक्ष को हम भुज अक्ष भी कहते हैं और y अक्ष को हम कोटि अक्ष भी कहते हैं। ओके, नेक्स्ट, अब हम देखते हैं कि कैसे हम किसी भी बिंदु की स्थिति को एक समतल पर निर्धारित कर सकते हैं। ओके, then ये एक ऊर्ध्वाधर रेखा है, ये एक क्षैतिज रेखा है। इसको हम x अक्ष, ये x dash, ये y और ये y dash है। ये जो होता है O, ये होता है मूल बिंदु जिसके निर्देशांक होते हैं zero comma zero. Okay, x O x dash अक्ष, इसको हम कहते हैं x अक्ष और इस x अक्ष को हम बोलेंगे क्षैतिज रेखा। Y O y dash अक्ष को हम कहते हैं y अक्ष और इसको हम बोलेंगे ऊर्ध्वाधर रेखा। ओके, ये एक समतल है जिसमें x अक्ष और y अक्ष दो अक्ष है जिसको चार बराबर भागों में बांटा गया है। ये होता है फर्स्ट चतुर्थांश, ये होता है सेकंड चतुर्थांश और ये होता है थर्ड चतुर्थांश और ये होता है फोर्थ चतुर्थांश। फर्स्ट चतुर्थांश, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। अब जैसे कि ये जो x अक्ष है, ये जो y अक्ष है, ये जो x अक्ष है यहां पे हम लिख प्लस वन, plus two plus three plus four plus five. और ये जो भाग है ये होगा माइनस का, minus one minus two minus three minus four और माइनस फाइव। ये जो वाई अक्ष का ऊपर वाला भाग है ये होता है plus one plus two plus three plus four और प्लस फाइव। ये जो भाग है वो होता है माइनस का, minus one minus two minus three minus four and minus five. अब हम देखते हैं कि फर्स्ट चतुर्थांश में x क्या है, प्लस प्लस का, और y क्या है, वो भी प्लस का। जब भी कोई भी बिंदु के निर्देशांक x और y दोनों प्लस के हैं तो फर्स्ट चतुर्थांश में होंगे। इसमें सेकंड चतुर्थांश में जो x है वो माइनस का है, y जो है वो प्लस का है। थर्ड चतुर्थांश में x जो है माइनस का है और y जो है वो भी माइनस का है। फोर्थ चतुर्थांश में x जो है वो प्लस का है और y जो है माइनस का है। अब हम देखते हैं कि माना अपने पास एक बिंदु है टू कॉमा थ्री। अब देखो x plus two है और y plus three है, तो देखो प्लस दोनों प्लस कहाँ आएंगे, फर्स्ट चतुर्थांश में। तो यहाँ पे है प्लस टू, कहाँ पे x का, ये रहा, और y plus three तो ये रहा। ये हमने इस पॉइंट को, इस बिंदु को हमने निर्धारित किया। तो देखो दोनों प्लस क्या है तो फर्स्ट चतुर्थांश में। माना कि अगर कोई दूसरा बिंदु होता minus five minus four comma minus five, दोनों माइनस के, x भी माइनस का है और y भी माइनस का है, तो देखो x और y दोनों माइनस के कहाँ आएंगे, थर्ड चतुर्थांश में। तो x minus four ये रहा माइनस फोर एक्स और माइनस फाइव वाई ये रहा, तो यहां पे आएगा। एक बार हटा देता हूं इसको मैं, ये आ गया minus four and minus five. तो ये कौन सा चतुर्थांश था, थर्ड चतुर्थांश। ओके, I hope आपको समझ में आएगा कि कैसे हम बिंदु की एक समतल पर स्थिति को निर्धारित कर सकते हैं। ओके नेक्स्ट, अब हम देखते हैं कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी, दो बिंदुओं के बीच की दूरी कैसे निकालेंगे। देखते हैं, माना कि कोई बिंदु A है जिसके निर्देशांक x one comma y one है और एक बिंदु B है जिसके निर्देशांक x two comma y two है। इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी हम मान लेते हैं d है। तो d बराबर होता है under root X two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ओके, तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी कैसे निकालेंगे? इस सूत्र के द्वारा। नेक्स्ट, जैसे ये क्वेश्चन है कि निम्नलिखित बिंदुओं के मध्य दूरी ज्ञात कीजिए। हमारे पास दो बिंदु दे रखे हैं और इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी हमें निकालनी है। तो हम जानते हैं कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकालने का सूत्र होता है under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब हमारे पास दो बिंदु है, तो इसमें एक्स वन कौन सा है? ये होगा एक्स वन, ये होगा वाई वन, ये होगा एक्स टू और ये होगा वाई टू। ओके, तो अब इस वैल्यू को हम डायरेक्टली इस फॉर्मूले में पुट कर लेंगे। एक्स टू, एक्स टू की वैल्यू कितनी है? माइनस वन, ये माइनस एक्स वन कितना है? Minus six. अब देखो माइनस एक यहाँ पे है और एक माइनस सिक्स वहां पे है, तो हम क्या करेंगे, एक अलग ब्रैकेट में हम इसको लिख लेंगे। प्लस वाई टू कितना है? माइनस फाइव, ये हमने लिखा यहाँ पे माइनस फाइव, ये माइनस और वाई वन कितना है? सेवन, ये हमने यहाँ पे लिखा सेवन। अब हम आगे इसको सॉल्व करेंगे। देखो माइनस वन और माइनस और माइनस कितना होता है? प्लस, तो हमने लिखा minus one plus six plus minus five and minus seven कितना होता है? माइनस ट्वेल्व, इसका होल स्क्वायर। माइनस वन और प्लस सिक्स कितना होता है? फाइव, और ये minus twelve as it is लिख लेंगे हम। आगे सॉल्व करेंगे, फाइव का square twenty five plus twelve का स्क्वायर वन फोर्टी फोर और माइनस का स्क्वायर कितना होता है? प्लस, तो twenty five plus one forty four कितना हुआ? One sixty nine. तो दिए गए जो दो बिंदु थे उन दोनों के बीच की दूरी हमने निकाली और कितना आया answer? Under root one sixty nine. और अंडर रूट वन सिक्सटी nine कितना होता है? इसको हम लिख सकते हैं थर्टीन, तेरह। किसका होल स्क्वायर होता है ये वन सिक्सटी नाइन? तेरह का होल स्क्वायर होता है। ओके, नेक्स्ट ये नेक्स्ट एक क्वेश्चन है कि बिंदु माइनस चार कॉमा पांच की एक्स अक्ष और वाई अक्ष से दूरी क्या होगी। जब भी कोई बिंदु दे रखा हो और हमें ये पूछे कि एक्स अक्ष से दूरी क्या होगी और वाई अक्ष से दूरी क्या होगी, तो हम कैसे निकालेंगे। सबसे पहले हम जो दिया गया है वो लिखते हैं। माना एक बिंदु दे रखा है माइनस चार कॉमा पांच, अब इसकी एक्स अक्ष से दूरी और वाई अक्ष से दूरी, जब भी एक्स अक्ष से दूरी एक्स अक्ष से दूरी पूछे तो क्या लिखना हमें, वाई का मान, ये हो गया फाइव। और वाई अक्ष से दूरी जब भी पूछे तो क्या लिखना हमें, एक्स का मान, एक्स का मान कितना है, माइनस फोर। I hope आपको अच्छे से समझ में आएगा कि कैसे हम दिए गए बिंदु से एक्स अक्ष की और वाई अक्ष की दूरी निकाल सकते हैं। ओके नेक्स्ट, अब ये क्वेश्चन दे रखा है कि सिद्ध कीजिए कि बिंदु P two comma minus two, Q minus two comma one और R five comma two एक समकोण त्रिभुज के शीर्ष है। जैसे कि हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि हमें सिद्ध करना है कि समकोण त्रिभुज के शीर्ष है, इसी प्रकार से क्वेश्चन आ सकता है कि सिद्ध कीजिए और हमारे पास बिंदु दे रखे होंगे, यहाँ पे पूछ लेगा कि एक आयत के शीर्ष है, सिद्ध कीजिए कि दिए गए बिंदु एक वर्ग के शीर्ष है, सिद्ध कीजिए कि दिए गए बिंदु एक संरेखीय है। तो सबसे पहले हम ये चेक करेंगे कि समकोण त्रिभुज के शीर्ष कैसे निकाल सकते, कैसे हम सिद्ध कर सकते हैं कि समकोण त्रिभुज के शीर्ष है। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि समकोण त्रिभुज क्या होता है, क्योंकि समकोण त्रिभुज क्या होता है, माना ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है और जिसका एक एंगल कितना है, एक कोण कितना है, नब्बे डिग्री। ओके, और एक समकोण त्रिभुज की एक प्रॉपर्टी होती है कि कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। ओके, इस त्रिभुज में ये हो गया कर्ण, कर्ण होता है सबसे बड़ी भुजा, ये हो गया लंब और ये हो गया आधार। ओके, अब हम क्या करेंगे कि इन तीनों पॉइंट से, इन जो दिए गए तीन बिंदु है, इन बिंदु से हम तीन दूरियां निकालेंगे। फर्स्ट निकालेंगे पी क्यू, सेकंड निकालेंगे क्यू आर और थर्ड निकालेंगे आर पी। ओके, सबसे पहले निकालते हैं पी क्यू। दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकालने का सूत्र हम सबको पता है क्या है, under under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो अब हम क्या निकालेंगे, इस सूत्र का यूज करके हम तीनों दूरियां निकालेंगे। सबसे पहले निकालते हैं पी क्यू।
देखो ये है P और ये है Q, तो ये होगा एक्स वन, ये होगा वाई वन, ये होगा एक्स टू और ये होगा वाई टू। तो हम इस सूत्र में डायरेक्ट वैल्यू लिख लेंगे। एक्स टू कितना है? माइनस टू, ये माइनस एक्स वन कितना है? टू, इसी प्रकार वाई टू कितना है? वन, माइनस वाई वन कितना है? माइनस टू। तो हम क्या लिखेंगे, एक छोटा ब्रैकेट करके माइनस टू को अलग लिख लेंगे। अब नेक्स्ट सॉल्व करेंगे। यहां पे देखो माइनस टू और माइनस टू कितना होगा, माइनस टू और माइनस टू कितना होगा, माइनस फोर का होल स्क्वायर प्लस ये वन और ये माइनस इंटू माइनस कितना हुआ प्लस, और वन प्लस टू कितना होता है थ्री, तो ये हो गया थ्री का स्क्वायर। तो माइनस फोर का स्क्वायर कितना होता है, माइनस का स्क्वायर प्लस और फोर का स्क्वायर हो गया सिक्सटीन और प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन, तो ये कितना हुआ अंडर रूट ट्वेंटी फाइव। अब इसी प्रकार हम क्या निकालेंगे, क्यू आर। ये है क्यू और ये है आर, तो ये होगा एक्स वन, ये होगा वाई वन, ये होगा एक्स टू और ये होगा वाई टू। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस सूत्र में x two, x one, y one, y two की वैल्यू पुट करेंगे। तो एक्स टू कितना है फाइव माइनस एक्स वन कितना है माइनस टू, तो हम अलग ब्रैकेट में हम माइनस टू को लिखेंगे, प्लस वाई टू कितना है टू माइनस वाई वन कितना है वन, फाइव माइनस और माइनस होता है प्लस, फाइव प्लस टू कितना हुआ सेवन, सेवन का square plus two minus one कितना हुआ वन, वन का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर कितना होता है फोर्टी नाइन और प्लस वन का स्क्वायर वन, तो फोर्टी नाइन प्लस वन कितना हुआ फिफ्टी। ओके, इसी प्रकार हम नेक्स्ट जो आर और पी है वो निकालेंगे। अंडर रूट सूत्र तो यही लगेगा। अब क्या होगा, एक्स टू ये है आर, तो ये एक्स वन, ये वाई वन, ये है पी, ये एक्स टू और ये वाई टू। तो सबसे पहले लिखेंगे एक्स टू, एक्स टू कितना है five minus x one two का whole square plus y two minus two, y one minus two, अब फाइव में से टू गया कितना होता है थ्री, थ्री का whole square plus minus two और माइनस टू कितना होता है माइनस फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो कितना हुआ अंडर रूट ट्वेंटी फाइव। अब हमारे पास P Q, Q R, R P तीनों दूरी निकल चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इससे हम ये चेक करेंगे कि क्यू आर स्क्वायर बराबर P Q square plus R P square. तो क्यू आर कितना है अंडर रूट पचास का होल स्क्वायर, पी क्यू कितना है अंडर रूट ट्वेंटी फाइव का whole square plus R P कितना है अंडर रूट ट्वेंटी फाइव का होल स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करेंगे तो अंडर रूट पचास का होल स्क्वायर कितना होता है पचास बराबर अंडर रूट पच्चीस का होल स्क्वायर पच्चीस प्लस अंडर रूट पच्चीस का होल स्क्वायर पच्चीस, तो पचास बराबर पचास। मतलब कि जो हमने समकोण त्रिभुज की प्रॉपर्टी को यूज किया है वो सिद्ध हो रहा है। इसका मतलब दिए गए बिंदु क्या है, एक समकोण त्रिभुज के शीर्ष है। तो यहां पे हम लिखेंगे इति सिद्धम। जब भी हमें कोई भी क्वेश्चन हो कि सिद्ध करना है तो जब भी सिद्ध होने के बाद हम इसको लिखेंगे इति सिद्धम। ओके, I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ओके, तो नेक्स्ट अब हम क्या करेंगे, माना कि इसकी जगह अगर आयत होता, इसकी जगह अगर वर्ग होता तो कैसे करते। जब भी हम ये पूछे कि आयत सिद्ध कीजिए कि दिए गए बिंदु एक आयत के शीर्ष है, ये भी पूछ सकता है। और क्या पूछ सकता है, सिद्ध कीजिए कि दिए गए बिंदु एक वर्ग के शीर्ष है, ये भी पूछ सकता है। और क्या पूछ सकता है, सिद्ध कीजिए कि बिंदु सरेख है। ओके, तो अब आयत, आयत को कैसे सिद्ध करेंगे? सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए कि आयत की प्रॉपर्टी क्या है। आयत क्या होता है कि आमने सामने की भुजाएं बराबर हो उसको क्या कहते हैं, और आयत, और दोनों विकर्ण भी समान होते हैं। वर्ग, वर्ग में क्या होता है, वर्ग में चारों भुजाएं बराबर होती है और दोनों विकर्ण बराबर होते हैं। और सरेख, सरेख क्या होता है कि एक ही रेखा पर तीनों बिंदु स्थित होते हैं। जब एक ही रेखा पर तीनों बिंदु स्थित होते हैं तो क्या होता है, तीनों के बीच की दूरी अलग अलग होती है। जब भी तीनों के बीच की दूरी अलग अलग होती है तो दिए गए बिंदु क्या होंगे, सरेख। I hope आपको अच्छे से समझ में आएगा कैसे हम ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट।
सब्सक्राइब करें हमारा Apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes edutech, subscribe now.